नमस्कार। यदि हम आज अपने माता पिता को अपने साथ रख नहीं सकते, घर छोटा होने की बात कह के, वेतन कम होने की बात उन्हें सम्मानजनक स्थिति में रख नहीं सकते तो फिर आप घर से बाहर मानवाधिकार की बात कैसे कर सकते हैं? आप किसी मंच पर खड़े होकर मानवाधिकार का माँ भी कैसे बोल सकते हैं? जब आपने कभी इस बात को सोचा ही नहीं कि जिस तरीके से मेरे माता पिता ने मुझे खाना खिलाया है, मेरे नींद का ख्याल रखा, मेरे बीमारी का, मेरी शिक्षा का, ठीक उसी तरह मुझे भी उनका ख्याल रखना है। यदि समाज ने एक तरफा संबंधों और संस्कृति को हमें जीना सिखाया, अनुकरण में हमने सिर्फ़ एक तरफा संस्कृति सीखी है तो आगे जाकर मानवाधिकार उल्लंघन का हमें सामना करना पड़ेगा। किसी भी संस्कृति में यह सिखाया ही नहीं जाता है कि यदि आपने खाना खा लिया है तो आप यह सुनिश्चित करें कि आपकी माँ ने खाना खाया है कि नहीं। यदि आपने पानी पी लिया है तो सुनिश्चित करें आपके माता पिता ने पानी पिया कि नहीं। यदि आप अच्छे कपड़े पहनकर घूम रहे हैं तो सुनिश्चित करिए आपके माता पिता ने अच्छे कपड़े पहने कि नहीं। यही कारण है कि जब आपका बच्चा बड़ा होकर आपसे दूर जाता है, नौकरी करता है तो उसके मनोविज्ञान में कभी कर्तव्य का वह स्थान उभरता ही नहीं है, वहाँ पे शून्यता होती है, क्योंकि बचपन से उसने देखा है कि सिर्फ़ आपको करना है, उसे कुछ नहीं करना। और यहीं पर आकर एक विचलन दिखाई देता है, जिसे आप खुले रूप से मानवाधिकार उल्लंघन कहते हैं। इसके लिए आप भरण पोषण एक्ट भी बनाते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण कमी उस कर्तव्य में है जिसमें आपने अपने बच्चे को संबंध, यानी संबंध, समान accountability, the same amount of responsibility, same amount of accountability and responsibility के बारे में हमारे यहाँ बात ही नहीं होती, क्या पूरे विश्व में बात नहीं होती? यही कारण है कि मानवाधिकार आज भी पूरे विश्व में अधूरा है, हमारे देश में अधूरा है, क्योंकि कंप्लीट शेप में हम मानवाधिकार न समझते हैं न कहते हैं। और आज अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस पर संबंध की इसी परिभाषा को समझने की जरूरत है, तभी तो मानवाधिकार सही स्थापित होगा। यदि आपको मेरी यह बात समझ में आती है तो निश्चित जानिए आने वाला समय मानवाधिकार के लिए बहुत ही सुनहरा है। मैं आलोक चांटिया, अखिल भारतीय अधिकार संगठन के लिए फिर आपके साथ किसी ऐसे ही महत्वपूर्ण बात पर, मुद्दे पर होऊँगा, लेकिन तब तक आपके सामने यह प्रश्न छोड़ के जाता हूँ कि क्या संबंध यानी same amount of accountability, same amount of responsibility को आप महसूस कर पाए आज तक, या सिर्फ आपने अपने लिए अच्छा चाहा, उसी प्रपोर्शन में आपने दूसरे के लिए वह अच्छाई नहीं की, तो फिर मानवाधिकार कैसे हमारे बीच रहेगा? नमस्कार।